डिप्लोमा सर्टिफिकेट एंट्रेंस एग्जाम आवेदन का आखिरी मौका। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगी परीक्षा बोर्ड बीसीईसीईबी आज 21 मई को बिहार डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगी परीक्षा बिहार DCECE 2024 के लिए पंजीकरण विंडो बंद कर देगा। इच्छुक उम्मीदवार जिन्होंने अभी तक आवेदन नहीं किया है, वे आधिकारिक वेबसाइट bceceboard.bihar.gov.in पर जाकर जमा कर सकते हैं। उम्मीदवारों को कल 22 मई तक आवेदन शुल्क का भुगतान करना होगा। आपको बता दें कि पंजीकरण विंडो बंद करने के बाद बोर्ड 24 से 26 मई तक तीन दिनों के लिए फॉर्म सुधार विंडो खोलेगा। इस विंडो के माध्यम से उम्मीदवार अपने फॉर्म में सुधार कर पाएंगे। इस वर्ष बिहार DCECE की परीक्षा 22 और 23 जून को आयोजित होने वाली है। आवेदन शुल्क की बात करें तो इस परीक्षा में भाग लेने के लिए उम्मीदवारों को श्रेणी के अनुसार आवेदन शुल्क का भुगतान करना होगा। अनारक्षित, अन्य पिछड़ा वर्ग, ओबीसी श्रेणी के उम्मीदवारों को एक कोर्स के लिए सात सौ पचास रुपये, किन्हीं दो पाठ्यक्रमों के लिए आठ सौ पचास रुपये और तीनों पाठ्यक्रमों के लिए नौ सौ पचास रुपये का आवेदन शुल्क देना होगा। हालांकि अनुसूचित जाति, एससी, अनुसूचित जनजाति, एसटी श्रेणियों के उम्मीदवारों को एक कोर्स के लिए चार सौ अस्सी रुपये, किसी भी दो कोर्स के लिए पाँच सौ तीस रुपये और तीनों कोर्स के लिए छह सौ तीस रुपये का भुगतान करना होगा। वहीं शैक्षणिक योग्यता में जो उम्मीदवार कक्षा दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण कर चुके हैं या पूरी कर रहे हैं, वे डीसीसीपी और पीएमएम पाठ्यक्रम के लिए आवेदन कर सकते हैं। पीएम पाठ्यक्रम समूह में प्रवेश के लिए उम्मीदवारों का कक्षा बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण करनी चाहिए या पूरी करने की प्रक्रिया में होना चाहिए। आवेदन के लिए सबसे पहले उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट bceceboard.bihar.gov.in पर जाएं। उसके बाद डीसीईसीई पंजीकरण लिंक पर क्लिक करें। पंजीकरण करने के बाद आवेदन पत्र भरें। सभी आवश्यक दस्तावेज अपलोड करें और आवेदन शुल्क का भुगतान करें। अंत में फॉर्म को सबमिट करें, फॉर्म डाउनलोड करें और भविष्य के संदर्भ के लिए प्रिंट आउट लें।